कल रात मैं अपनी बेटी को एक कहानी सुना रहा था आप सुनेंगे तो जी ऐसा था कि एक तरफ वानरों की सेना थी और दूसरी तरफ थी लंका और दोनों की बीच में महा समुदर अब वानर सेना बड़े-बड़े पत्थर उठाकर समुदर भी डाग गए थी राम सेतु का निर्मान कर सीता मया को वापिस जो लाना था प्रभू शिरी राम किनारे पर खड़े सब कुल देख रहे थे तब ही उनकी नजर पड़ी एक गिलैरी पर गिलैरी जो थी वो पानी में जाती फिर किनारे पर आती रेत में लोट जाती थी फिर राम सेतु के पत्त्रों की और फिर भागती फिर से पानी में जाती फिर रेत में फिर पत्रों के राम जी को अश्चरे हुआ कि यह हो क्या रहा है वो गिलैरी के पास गए पूछा तुम गिलैरी कर क्या रही है गिलैरी ने जवाब दिया कि मैं अपने शरीर को गीला करती है उस पर रेत लपेट दी है और पत्रों के बीच की जो दरारे हैं उसको भरती हूँ राम सेतु के निर्मान में मैं भी अपना चोटा सा योगदान दे रही हूँ आज बारी हमारी आयोध्या में हमारे शुरी राम के भव्य मंदर का निर्मान शुरू हो चुका है हम मैंसे कुछ वानर बने, कुछ गिलेरियां बने और अपनी अपनी शमता के अनुसार योगदान देकर एतिहासिक भव्य राम मंदिर बनाने में साज्यदार बने मैं खुद करता हूँ शुरुआत, मुझे विश्वास है कि आप भी मेरे साथ जुड़ेंगे ताकि आने वाली पीडियों को इस भव्य मंदिर से मर्यादा पुर्शोतन राम के जीवन और संदेश पर चलने की प्रेर नाम मिलती रहे जैश्रीव